नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे कुछ फैकल्टी का अभी रिक्रूटमेंट चल रहा है थ्री NIT में। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहां जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। तो ये आप देख सकते हो, ये है NIT Meghalaya का ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ एडवर्टाइजमेंट दिया गया है, advertisement for the faculty positions at NIT Meghalaya. यहाँ देखिए मेंशन किया गया है कि बहुत सारे डिपार्टमेंट में vacancy है और इसके लिए जो लास्ट डेट है अप्लाई करने का ये है थर्टी फर्स्ट अगस्त 2021। ऑनलाइन अप्लाई करने का लास्ट डेट है, ठीक है। इसके बाद ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद उसको फिर से डाउनलोड करना है और उसको स्कैन करना है, सॉरी मीन्स जो हार्ड कॉपी इसको डाउनलोड करके उसके साथ जितने भी सारे सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स है इसको अटैच करके आपको भेजना है। ये जो एड्रेस दिया गया है यूनिवर्सिटी का जो एड्रेस है, इस एड्रेस में आपको भेजना पड़ेगा फिफ्टीन सितंबर 2021 से पहले। और इसका जो एप्लीकेशन प्रोसेस है ये ऑलरेडी शुरू हो चुका है 15 जुलाई से, ठीक है। इसका जो ऑनलाइन अप्लाई एप्लीकेशन का लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट अगस्त, देन इसका जो हार्ड कॉपी सबमिट करने का डेट है फिफ्टीन सितंबर 2021। नाउ अभी हम देखते हैं कौन कौन सा पोजीशन vacancy है। आप यहाँ देख सकते हो असिस्टेंट प्रोफेसर का जो grade two on contract basis ये vacancy है, असिस्टेंट प्रोफेसर ग्रेड टू जो परमानेंट पोजीशन ये vacancy है, assistant professor grade one permanent position ये vacancy है, एसोसिएट प्रोफेसर परमानेंट vacancy है, प्रोफेसर vacancy है। बाकी यहाँ स्केल पे के बारे में डिस्कस किया गया है, आप चाहो तो इसको देख सकते हो। बाकी यहाँ आप देख सकते हो कौन कौन सा डिपार्टमेंट में vacancy है। सिविल इंजीनियरिंग में एक vacancy है, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में तीन vacancy है, देन इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में कुछ vacancy नहीं है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में चार vacancy है, मैकेनिकल में कुछ नहीं है, फिजिक्स में कुछ नहीं है, केमिस्ट्री में एक vacancy है, मैथमेटिक्स में कुछ vacancy नहीं है, ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंस में एक vacancy है। तो टोटल मिला करके हो गया आपका दस पोजीशंस, ठीक है। और इसमें देखिए मेंशन किया गया है कैटेगरी के हिसाब से अनरिजर्व में थ्री, एससी में टू, एसटी में कुछ नहीं है, ओबीसी में फाइव, ठीक है। आप चाहो तो इसका स्नैपशॉट भी ले सकते हो। अप्लाई कैसे करना है, आप यदि इसका डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट देखना चाहते हो, देखिए यहाँ मेंशन किया गया है डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट, आप इसी के ऊपर क्लिक करके डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट देख सकते हो। और अप्लाई करने के लिए यहाँ आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, अप्लाई ऑनलाइन, ठीक है। तो ये था इसका डिटेल्स। देन हम देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट ये आप देख सकते हो national institute of Calicut. Calicut में जो vacancy है यहाँ मेंशन किया गया है नोटिफिकेशन फॉर फैकल्टी रिक्रूटमेंट। यहाँ देखिए मेंशन किया गया कौन कौन सा डिपार्टमेंट में vacancy है, architecture, engineering, management and science, total चार डिपार्टमेंट में इनका vacancy है, ठीक है। देन इसका प्रोसीजर क्या है, इसका प्रोसीजर वही सेम है, ऑनलाइन पहले आपको अप्लाई करना पड़ेगा, उसके बाद आपको इसका जो हार्ड कॉपी है इसको भेजना पड़ेगा इस एड्रेस पे। तो इसका इंपॉर्टेंट डेट क्या है यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया है opening date for online portal is already शुरू हो चुका है। देन इसका लास्ट डेट है submission of online application is fourteen eight twenty twenty one.
ठीक है। और इसका जो हार्ड कॉपी पहुंचने का जो डेट क्या है, ये है thirty eight twenty twenty one, पाँच बजकर तीस मिनट। बाकी आप इसका डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आप देखना चाहते हो, इंस्ट्रक्शन टू द कैंडिडेट, आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करके देख सकते हो। Ministry of education the faculty recruitment जो रूल्स है इसको भी आप चाहो तो देख सकते हो। देन क्लैरिफिकेशन और रिक्रूटमेंट रूल्स, यहाँ लिंक दिया गया है, देख सकते हो। Then link to recruitment portal, आप यहाँ क्लिक करके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो कोई भी आप इंटरेस्टेड हो इस सब्जेक्ट के लिए, particular architecture, engineering, management and, uh, science के लिए, तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। देन हम देखेंगे नेक्स्ट, ये है national institute technology Silchar, NIT Silchar में जो vacancy है यहाँ मेंशन किया गया है। Faculty recruitment portal, click here to apply, apply करने के लिए आपको यहाँ क्लिक करना पड़ेगा। Click here to view the advertisement, आप यदि एडवर्टाइजमेंट देखना चाहते हो तो यहाँ क्लिक करके आप एडवर्टाइजमेंट देख सकते हो। यदि आपका कुछ भी क्वेरी है तो यहाँ देखिए एक ईमेल आईडी दिया गया है, आप इस ईमेल आईडी पर भी कंटैक्ट कर सकते हो। नाउ क्या क्या vacancy है आप यहाँ देख सकते हो। Professor, associate professor, then assistant professor grade 1, assistant professor grade 2, assistant professor grade 2, ये तीन पांच प्रकार का यहाँ vacancy है। Then notification of the updated, uh, update application will be given through the institute's website and candidate email 15 days prior to the cut off date. Actually इसका जो पर्टिकुलर कुछ एंड डेट नहीं है, ठीक है, इसका कुछ एंड डेट नहीं है, आप चाहो तो कभी भी इसको अप्लाई कर सकते हो। देन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आप जानना चाहते हो, यहाँ देखिए तीन लिंक दिया गया है, आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आप जान सकते हो। देन डिपार्टमेंट एंड स्पेशलाइजेशन, देखिए सारे के सारे डिपार्टमेंट में यहाँ vacancy है, मेंशन किया गया है। Civil engineering, computer science engineering, electrical engineering, electronics and communication engineering, electronics and instrumentation engineering, mechanical engineering, physics, chemistry, mathematics, humanities and social science and management, ये सारे के सारे सब्जेक्ट में आप चाहो तो अप्लाई कर सकते हो। देन एप्लीकेशन का प्रोसीजर क्या है, देखिए ऊपर ये एक लिंक दिया गया है, ये जो लिंक है, candidates willing to apply for the post of advertisement are requested to apply through online portal, ये जो लिंक है, ठीक है, इस लिंक पर आप चाहो तो इसको अप्लाई कर सकते हो। बाकी कुछ इन, इन्फॉर्मेशन दिया गया है, आप चाहो तो इसको पढ़ सकते हो। और इसका कुछ लास्ट डेट इन्होंने मेंशन नहीं किया है, आप कभी भी इसको बोलते हैं रोलिंग एडवर्टाइजमेंट, यदि फिलअप हुआ तो हो गया, नहीं तो फिर से एडवर्टाइजमेंट आएगा, तो इसका कुछ ऐसा स्पेसिफिक डेट नहीं है। तो तीन NITs में vacancy है, एक है सिलचर, देन ये है कलिकट, देन ये है आपका मेघालय। और ये तीन का जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां जाकर आप इसको भी डाउनलोड करके देख सकते हो। तो ये था इसका डिटेल, जो भी आप इंटरेस्टेड हो आप जितना जल्दी हो सके अप्लाई कर दीजिए। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best.